मित्रों, नमः संस्कृताय। कल हमने दो सूत्र पढ़े थे, एक आद्यंतौ टकितौ और एक उसके साथ साथ था गणोः कुक टुक सरी। कुछ आगमों के बारे में हम पढ़ रहे हैं। आगम के बारे में मैंने बताया था कि वह तीन प्रकार के होते हैं, कुछ कित होते हैं, कुछ टित होते हैं, कुछ मित होते हैं। तो कित के उदाहरण कल हमने दो देखे थे, कुक और टुक, जिसमें क की इत संज्ञा हो रही है। आज एक आगम देख रहे हैं, उसमें ट की इत संज्ञा हो रही है, वह टित है। जो टित आगम होता है वह कहाँ बैठता है? तुरंत पूर्व में, आदि में। और कित आगम होता है वह बाद में बैठता है। ये तो पता चलता था ना। तो जिसको आगम हो रहा है, यह आगम किसको हो रहा है, यह भी ध्यान देना है। जिसको आगम होगा उसके पहले बैठेगा अगर टित है तो, जिसको आगम होगा उसके बाद में बैठेगा अगर वह कित है तो। यह निष्कर्ष पता है ना। तो अब ये समझिए, ये आज सूत्र हम देख रहे हैं, कुछ ऐसे हैं डह सी धुट, इसके बाद एक नश्च सूत्र भी देखना है हमें और शीतुक देखना है। तो डह सी धुट क्या कहता है कि इसमें देखेंगे आप तो डह में कौन सी विभक्ति है? डह में विभक्ति है पंचमी और सी में है सप्तमी, धुट में है प्रथमा। ठीक है, जिसमें प्रथमा होती है वही विधान होता है। तो धुट कह रहा है कि धुट होगा। धुट क्या है? एक आगम। धुट आगम होगा। कहाँ होगा?
आज्ञा के बाद
तुरंत बाद में स हो तो, तुरंत बाद में स हो तो, यानी स के पहले होगा। ठीक है, डात परस्य सस्य धुट ऐसा लिखा होगा, है ना। स के, स को धुट का आगम होगा, स के पहले होगा तुरंत। पर वह स कैसा होना चाहिए? ड के तुरंत बाद होना चाहिए। तो निष्कर्ष यह है कि ड के तुरंत बाद पंचमी जिसमें लगा है उसके बाद षष्ठी जिसमें लगा, सप्तमी जिसमें लगा होता है उसके स्थान पे, और षष्ठी जिसमें लगा होता है उस, मतलब षष्ठी जिसमें लगा होता है उसके स्थान पे, सप्तमी जिसमें लगा होता है उसके पहले। पंचमी षष्ठी सप्तमी में यह निष्कर्ष है। पंचमी अगर कहीं भी लगी है तो जो भी कार्य होगा वह उसके तुरंत बाद होगा, और षष्ठी जिसमें लगा है उसके स्थान पर होगा, सप्तमी जिसमें लगा है उसके तुरंत पूर्व होगा। ठीक है ना। तो यहाँ पंचमी और सप्तमी दिख रहा है, यानी ड के बाद होगा और स के पहले होगा। क्या होगा? धुट आगम होगा। किसको होगा? स को होगा, इसलिए स के पहले होगा। ठीक है ना। तो अब ऐसा देख लीजिए, उदाहरण ऐसा है, मूलतः होता है षड संतः, छह संत हैं, ठीक है, षड संतः। यहाँ आपको ड दिख रहा है ना, ड के तुरंत बाद स भी है, ड हो, ड के तुरंत बाद स हो तो स को धुट आगम होता है।
जी। जी।
धुट आगम टित है तो स के तुरंत पूर्व में बैठेगा। किसके पूर्व में बैठेगा? स के तुरंत पूर्व में धुट आगम आके बैठ जाएगा। तो क्या हो जाएगा ऐसा, षड प्लस धुट संतः। अभी तो केवल संतः था, अब धुट संतः हो गया, ठीक है, संत हो गया। क्या है कि ड के तुरंत बाद अगर स हो तो स के तुरंत पहले आपको धुट जोड़ देना है। धुत कैसा है? यह जो धुट है टित है। ट की क्या होगी?
संज्ञा।
इत संज्ञा होगी। किस सूत्र से?
जी।
चुट्टू से नहीं होगी। चुट्टू हमेशा प्रत्यय के पहले वर्ण की इत संज्ञा करता।
हलंतम से और उसको से
ठीक, अंतिम वर्ण है तो वहां चुट्टू में मत जाइए, वहां हलंत्यम से इत संज्ञा होगी और तस्य लोपा से इस टा का लोप हो जाएगा, कुछ ज्यादा ही लोप हो गया है। तो ये धू ऐसे बचा है, धू और उसके बाद संतः है ना, और धू में जो उ है वह उसके उपदेश जन्मराशि की से संज्ञा होके उसका भी लोप हो जाएगा। तो क्या बचेगा? केवल ध आधा बचा, बचा ना।
जी।
धुट में से केवल निष्कर्ष ये समझिए, धुट में से क्या बचा? ध,
जी।
उ और ट चला गया। तो षड ध संता, षड ध संता। अब ये देखिए, अच्छा आप सब खरीच एक ऐसा सामान्य नियम है पढ़े होंगे, कौन सा? यहाँ क्या हुआ है? ढासी धुट से धुट आगम हुआ है। लेकिन अब एक ये नियम आपने पढ़ा होगा खरी च, ये नियम क्या कहता है?
वर्ग का प्रथम
हर प्रत्याहार।
देखिए क्या होता है,
चार
ऐसा हो, मैं इस सूत्र का अर्थ बता देता हूं। झल हो, उसके तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो तो इस झल के स्थान पे वर्ग का प्रथम यानी चर हो जाता है,
चार
वर्ग का प्रथम वर्ण हो जाता है, ठीक है। अब ये बताइए कि खर में स आता है कि नहीं आता है ना?
जी आएगा।
सर सूत्र में है, खर प्रत्याहार का अंतिम वर्ण है, अंतिम वर्ण है ना, तो खर के तुरंत पहले ये झल है, है ना।
जी। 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 जी।
खर के तुरंत पहले ये झल है।
झल।
झल में आप देखेंगे झ, भ, घ, ढ, ध ध दिख जाएगा। तो ये ध झल है। झल प्लस खर तो झल के स्थान पे क्या हो जाएगा?
चरो।
चर हो जाएगा। यानी इस ध के जगह पे हमें क्या कर देना है? चर कर देना। चट त कप श स में से कुछ कर देना है। मिलाएँगे तो क्या होगा? ता होगा। देखेंगे तो ध उसी वर्ग का अगर चर देखेंगे तो ध जिस वर्ग में है उस वर्ग का चर वर्ण केवल त है। ठीक? तो त हो जाएगा ध के स्थान पे। हम त कर दे
जी।
तो ऐसा हो जाएगा, ये ध हट गया, ध के स्थान पे क्या आ गया? ये त। ठीक है, त आधा। तो षड संत षड संत। ठीक?
जी।
लेकिन अब ये जो त है ये भी तो खर है। खर है कि नहीं?
है।
तभी खर में आता है ख, फ, छ, ठ, थ, च, ट, त।
ता।
और खर के तुरंत पहले ये ड झल है
चलो फिर इसको हो जाएगा।
है ना?
जी।
तो इसको भी वर्ग का प्रथम वर्ण हो जाएगा।
टा।
यहाँ भी खरीचा लग जाएगा। खरीचा लगा तो इस ड को, इस ध को पहले त किया, फिर त खर है, उसके कारण इस ड को ट कर देगा। तो खरीचा दोबारा लगेगा तो इस झल के स्थान पे क्या कर देगा? चर कर देगा सट संतः। ठीक है, ऐसा ही बना हुए, इसी तरह का लिखा है ना पुस्तक में, षट संतः।
जी।
जी।
षट संतः
जी।
क्या होता है? मूलतः षड शब्द है, षड और षट दोनों होता है, पर षड मानिए तो षड में अंतिम वर्ण ध है, ड है, और ड के तुरंत बाद संतः का स है, है ना?
जी।
तो उस ढसी धुट कहेगा, ड के बाद अगर स आता है तो ढुट आगम हो जाता है। पर यह जो धुट आगम होता है वह विकल्प से होता है। ठीक, यह जो धुट आगम होता है वह विकल्प से होता है।
विकल्प।
ठीक है, तो अब क्या होगा? धुट आगम जब होगा तो क्या, जब धुट आगम नहीं होगा तो षड संतः ऐसा रहेगा। देखिएगा, पहले जब धुट आगम नहीं होगा तो क्या बनेगा?
षड
षड संतः है, लेकिन षड संतः नहीं बनेगा।
सट संता खरी लग जाएगा।
ये स खर है, ड के स्थान पे खरीचा से टा हो जाएगा, तो षट संतः ही सही रूप रहेगा।
खरी।
ठीक, षड प्लस संतः जोड़ेंगे तो आएगा क्या?
जी।
षट संतः ही आएगा, ड के स्थान पे खरीचा से च, वो हो जाएगा टा, षट संतः बनेगा।
जी।
या तो ड के तुरंत बाद स है तो धुट आगम जब हो जाएगा तो षड धुट संता होगा। धुट का ध बचेगा, षड ध संता होगा। और ध संतः का जो स है वह खर में होने के कारण ध को खरीचा से चर कर देंगे तो ध को ता हो जाएगा, उसी वर्ग का पहला वर्ण। और अब वो जो ता हुआ है वह भी खर है, तो उसके कारण जो ड है, ड को भी वर्ग का पहला वर्ण कर देंगे, ट हो जाएगा खरीचा से। ठीक है, पूरा नियम स्पष्ट है, किसके कारण क्या हुआ ये पता चल रहा है ना, कोई संदेह नहीं। तो अब इसको इसको मिटा देते हैं। तो यहाँ दो स्थितियां होंगी, षड संतः भी बनेगा, षड ड नहीं बनेगा, ड वाला नहीं, षट संतः भी बनेगा और षट संतः भी बनेगा, ता भी आगे आएगा। ठीक है, वह ता क्या है? वह ता आगम नहीं हुआ, तुक हुआ ये ऐसा कोई आगम नहीं है, धुट आगम हुआ है, धुट का खरीचा से धा को ता हुआ है। ठीक है ना, स्पष्ट है। तो अब इसी तरह आप ऐसा समझिए, मूलतः शब्द है क्या? षट। मूलतः शब्द कौन सा? षड। शस है, लेकिन झलाम जसोनते से ज, जस होकर षड बन जाता है। ठीक, कैसा है? षड, ये संग नहीं षड। ठीक, और उसके बाद इसी का सप्तमी विभक्ति बहुवचन में कौन सा प्रत्यय होता है? सप्तमी विभक्ति बहुवचन का प्रत्यय नी ओस सुप है ना, सुप मान लीजिए, सुप है लेकिन पा की हलंत्यम सहित संज्ञा होकर तस्य लोपा से लोप हो गया, षड सु।
सुप।
ये उदाहरण पुस्तक में नहीं दिया है, पर आपका दिमाग चले इसलिए मैं ये उदाहरण दे रहा हूं।
जी।
ठीक है, षड शब्द तो बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है ना, हमेशा बहुवचन में ही चलता है।
हम्म, छः छः
षड षड षड्भिः षड्भ्यः षड्भ्यः षण्णाम षट्सु षट्सु, ऐसा बनता है। ठीक, तो यहाँ जो षड है उसके तुरंत बाद सुट स है, सु। यहाँ भी डह से धुट नियम लग रहा है कि नहीं? ड हो उसके तुरंत बाद स हो, तो ड स को धुट आगम होता है। धुट आगम टित है, इसलिए ड के तुरंत स के तुरंत पहले बैठेगा। धुट का क्या बचेगा? केवल ध, ध बचेगा ना। तो आप और फिर ऐसा हो जाएगा षड ध और सु। सु का स खर में आता है, इसलिए खरीचा से ध को ता हो जाएगा। ध के स्थान पे हम क्या कर देंगे? इस ध को हटा के इसके स्थान पे कर देंगे ता। अब ये जो त है ये ता भी खर में आता है, इसलिए इस ड को भी टा कर देंगे। तो ऐसा रूप बनता है, कैसा? षट सु।
ठीक, षट्सु।
षट्
ठीक, और ऐसा भी बनता है क्योंकि यह जो ढुट आगम होता है वह विकल्प से बन होता है ना, तो षड शब्द के सप्तमी बहुवचन में ये दो रूप मिलते हैं।
जी।
पता चला ना क्यों?
जी।
डहसी धुट। जब डा नहीं रहेगा मतलब क्या होगा, जब धुट आगम नहीं होगा तो इस स के कारण डा के स्थान पे टा हो जाएगा, खरीचा वर्ग का पहला वर्ण हो जाएगा। यह स्पष्ट है, इतना ही उदाहरण दिया है ना सूत्र में।
जी। जी।
तो ढासी धुट में इतना स्पष्ट है, क्या लिखा है वृत्ति में? एक बार वृत्ति पढ़ेंगे पूरा उदाहरण सहित।
डात पर डात परस्य
हाँ,
दात्परस्य सस्य
सस्य धुट
धुट वा, हम्म,
धूत वा।
षट्सन्त षट्।
बस इतना ही है ना, सभी प्रत्येक शब्द स्पष्ट है। डात परस्य मतलब डा के बाद में आने वाले सस्य, स के स्थान पे यानी स को धुट, धुट होता है वा यानी विकल्प से।
स वा।
तो आप सट संतः और सट संतः वाला दोनों उदाहरण बन जाएगा। किसी को कोई उदाहरण बनाने में समस्या तो नहीं है?
सर यहाँ वृत्ति में सुड ड क्यों दिया धूड क्यों दिया है?
हाँ,
गलत लिख दिया है क्या?
धुड वा, धुट और वा है
हम्म
अच्छा फिर वहाँ
झलाम जसोन्ते, ठीक।
संधि हो गई।
फिर वहाँ भी
हाँ, संधि हुआ है धुट वा धुड वा। सूत्र में तो धुट ही दिया है ना, तब सूत्र में धुट दिया है, वृत्ति में धुड वा दिया है, वहां संधि के कारण क्या को डा हो गया है, ठीक, जस्त हुआ है,
हम्म धुट जस्त
जी।
ठीक है। तो ये हो गया, इसको मिटा दे। इसके तुरंत बाद कौन सा सूत्र है?
नस
नश्च
अब देखिए यह सूत्र देखेंगे आप क्रम तो प्रायः एक साथ के हैं।
हम्म
ढासी धुट के तुरंत बाद का सूत्र है, अष्टाध्यायी में देखेंगे तो
जी।
आठ तीन
उनतीस नंबर का है ना, आठ तीन, आठ तीन उनतीस नंबर ये था सीधा सिधुट, और तीस नंबर होगा नश्च, तुरंत बाद का सूत्र है ना, यानी ना को भी, नश्चम न में भी,
ये जी। नश्य। जी
न को भी धुट आगम।
न को
हाँ ठीक, वहां न में भी पंचमी विभक्ति लगे,
आगम का।
विभक्ति है हाँ।
नश्च सी धुट, ऐसा अर्थ होगा, ठीक। सी और धुट की अनुवृत्ति आ जाएगी।
न सी न सी
डह की अनुवृत्ति क्यों नहीं आएगी? क्योंकि डह में भी पंचमी थी, यहाँ नह की बात चल रही। वो क्या कहता था? ड के बाद आने वाले, ये क्या कह रहा है? न के बाद आने वाले, तो ड की बात तो खत्म हो जाएगी ना। तो नश्च सूत्र में सी और धुट इन दो शब्दों की अनुवृत्ति आएगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। तो अब आप अर्थ स्पष्ट समझ गए होंगे कि न के बाद आने, यदि न के बाद किसी शब्द के अंतिम वर्ण के रूप में न हो, उसके तुरंत बाद स आता हो, तो न, न को नहीं स को धुट आगम होता है, ठीक।
न।
किसको?
सब
स को धुट आगम होता है। पर क्या होना चाहिए? पहले ना होना चाहिए, उसके तुरंत बाद स होना होना चाहिए ना।
स होना जी।
स्पष्ट है? उदाहरण से देखेंगे। क्या संसा है ही उदाहरण दिया है ना।
हम्म स
तो ऐसा देखेंगे, नश्च सूत्र कैसा है? नह च, सूत्र के पदच्छेद ऐसा होगा, नह च, न से भी, न के बाद आने वाले स को भी धुटागम होता है, ऐसा अर्थ है। ठीक, तो पहले न हो, उसके तुरंत बाद स हो तो धुटागम होता है। ठीक है, स्पष्ट है। तब एक बार देख लेते हैं क्या है सन। ये सन शब्द है, सत्री प्रत्यय लग के बना है, अस धातु से सत्री प्रत्यय लग के सन बन जाता है। ठीक, अस के अ का लोप होता है, अस धातु का स बचता है, उसमें सत्री का अत जुड़ता है, सत हो जाता है, उसका पुल्लिंग में सन बनता है। ठीक, तो सन सह, सह सन, वह होते हुए, ठीक, वह होते हुए, ऐसा अर्थ है।
जी।
यहाँ क्या है, न है, न के तुरंत बाद स है, तो स को धुटागम होगा कि नहीं? किस सूत्र से होगा? न
न
नस।
न के तुरंत बाद यदि स आए तो स को धुट आगम हो जाता है। धुट आगम टित है, इसलिए स के पहले बैठेगा, आद्यंतौ टकितौ वाले नियम से। तो स के पहले हम धुट जोड़ देंगे। उसी तरह आप देख लेंगे सन प्लस धुट प्लस सह। ये जो धुट है ना, जो आगम होता है, वह यदागमाः तद्गुणीभूताः तद्ग्रहणेन गृह्यन्ते, इस नियम के अनुसार वह स का गुण बन जाता है, स का ही एक अवयव बन जाता है। कहा था ना, टित कितौ यस्योक्तौ तस्य क्रमात् आद्यंतावयवौ स्तः। टित और कित जिसका कहा जाता है उसके क्रमशः आदि और अंत अवयव बन जाते हैं। तो टित आगम जो हो रहा है ये स को हो रहा है, स का आदि अवयव बन जाएगा ये। ठीक है, ये धुट टित है ना, इसमें से ट की संज्ञा होगी, तस्य लोपा से इस टा का लोप हो जाएगा और इसकी भी संज्ञा होकर लोप हो जाएगा, बचेगा क्या?
हाँ।
ध। संधसु, ध, संधसु है ना, ध है,
जी।
स स
सु कहाँ से सर आया?
सह, सह है, सु, वो पहले वाले उदाहरण से सु आ गया, इससे पहले के उदाहरण में सु था ना, ठीक है, सह, सन, सह, ठीक है, ये हुआ। अब क्या होता है, ध है,
हम्म, परिचय
धा को खरीचा नियम लगेगा क्योंकि धा झल है, झल के अंतर्गत आता है ना, और झल के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण है, खर प्रत्याहार का अंतिम वर्ण है ना सा, तो खर प्रत्याहार का वर्ण सा होने के कारण उससे पहले आने वाला झल जो ध है उसके स्थान पे उसी वर्ग का पहला वर्ण यानी चर हो जाता है, यानी त हो जाता है।
जी।
ठीक है, तो ध को हटा के क्या हो जाएगा, द के स्थान पे क्या आ जाएगा?
हाँ।
त। ठीक है? तो सन सह। अब अब आप फिर प्रश्न करेंगे कि इससे पहले इससे पहले के उदाहरण में हम देखे थे त के कारण इसको भी खरीचा लग जाता था।
वही आएगा। जी।
लग जाता था ना? पर तुरंत पहले झल होना चाहिए, उसके बाद खर होना चाहिए।
यहाँ हो जाएगा।
न को आप देखेंगे झल में नहीं आता।
नहीं आता।
यमगणनम सूत्र पहले आ जाता है ना? झल तो उसके बाद से शुरू होता है।
जब आठ
झल में अनुनासिक वर्ण नहीं आता। इसलिए दोबारा फिर से खरीचा सूत्र लग के इस न के स्थान पे त करना चाहेंगे, वो नहीं होगा। क्योंकि जो त होता है, जो वर्ग का पहला वर्ण होता है, वो या तो वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे इन्हीं वर्णों के स्थान पे होता है। ठीक है ना? ये पांचवा वर्ण है। झल में नहीं आता, इसलिए झल को ही खर होता है। झल के स्थान पर ही खर होता है, ये झल में नहीं, इसलिए ऐसा ही रहे। तो क्या बन गया? संत सह। लेकिन यह जो धुट आगम है, यह विकल्प से है। तो जब विकल्प से धुट आगम नहीं होगा तो ऐसा भी बनेगा। सन सह। ठीक है ना? सन सह। ठीक है?
जी।
इतना स्पष्ट है? अब इसको मिटा दे। सन सह।
मिटा दो।
स्पष्ट है?
जी।
तो ये धुट आगम के लिए दो सूत्र हमने देखे, ये टित आगम है। कहने का तात्पर्य यह है कि जो धुट आगम होता वह स पर में रहेगा तभी होगा, पर दो अलग अलग सूत्रों से होगा। अगर स पर में है ड के तो दहसी धुट सूत्र से होगा, और अगर स पर में है न के तो नश्च सूत्र से होगा। ठीक है? और उदाहरण दोनों का आप देख चुके हैं, षड्सु और षड संतः देखे ना? और यहाँ आपने देख लिया संत सह संसह दो उदाहरण। स्पष्ट है ना? तो इसके बाद कौन सा सूत्र है?
सी
शीतुक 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 शीतुक, उसके तुरंत बाद का सूत्र है। है ना?
एक
तो ये क्या कहता है? नश्च से नह की अनुवृत्ति आती है। पर यहाँ जो नह है ना, यहाँ जो नह षष्ठी विभक्ति के रूप में बदल जाता है। ठीक है?
अच्छा
यहाँ जो नह है वह षष्ठी के रूप में बदल जाता है, क्योंकि तुक आगम किसको होगा?
बाद को अंत को।
तुक आगम हमेशा अंत में बैठना चाहिए ना, हमेशा अंत में होना चाहिए।
जी।
आद्यंतौ टकितौ सूत्र के नियम से जो यह तुक आगम है, क की संज्ञा होने के कारण यह अंत में बैठेगा। अंत में बैठेगा किसके अंत में?
नौ के।
न क्या
सा के पहले जो है उसके अंत में, सा के पहले, क्योंकि सा जो भी सप्तमी निर्देशेन विधीयमानम कार्यम वर्णांतरेण अव्यवहितस्य पूर्वस्य, है ना?
जी। जी।
तस्मिन् इति निर्दिष्टे पूर्वस्य सूत्र में हमने देखा था ना कि जो सा है, जो भी विधान होगा वह सा के पहले होगा, होगा ना?
जी।
जी।
सा के पहले होगा, इसका मतलब ना के बाद में सा हो तो सा के पहले तुक आगम होता है। तो यानी आप समझ लीजिए कि ना षष्ठी विभक्ति में लगता है, ठीक? न के बाद स के पहले तालव्य जो श है उस श के पहले तुक आगम होता है, ठीक? पर क्या ऐसा है शर्त कि सबसे पहले ना होना चाहिए, ना होना चाहिए, न के तुरंत बाद क्या होना चाहिए? श, तो तालव्य श, तो तुक आगम होता है।
तालव्य से।
इसके चार उदाहरण देंगे, शायद चार दिए हैं ना,
जी।
हाँ चार
हाँ ठीक है। ऐसा सन था ना, इसमें समझना है, सन प्लस शंभु, सन प्लस शंभु, शंभु होते हुए, शिव जी होते हुए, ठीक। यहाँ श है ना, न के तुरंत बाद स है, तो शीतुक सूत्र क्या कहेगा? श के तुरंत पहले यदि न हो तो न को तुक आगम होता है, ठीक है।
आगम हो। जी।
तुक आगम किसको हो रहा है? वो इससे पहले स को हो रहा था, अब ना को हो रहा है, ठीक है।
जी।
न को होगा तो न के तुरंत अंत में तुक आगम न का अवयव बनेगा, ठीक है।
जी।
पर का कैसे न को तुक आगम होगा? जिस न के तुरंत पहले, जिस न के तुरंत बाद तालव्य श हो,
तालव्य।
तालव्य से।
ठीक है। तो तुक आगम कर देंगे ना।
जी।
यहाँ पर आप सन शंभु में तुक आगम करने में किसी को कोई आपत्ति नहीं है, पर यह तुक आगम जो हुए वह कैसा है? विकल्प से होता है, विकल्प की अनुवृत्ति आती है।
विकल्प से विकल्प।
तो जब तुक आगम नहीं होगा तो क्या होगा? तुक आगम नहीं होगा तो क्या होगा? आप सोच लीजिए। हैं? सन शंभु ही बन जाएगा?
नहीं वो
नहीं।
सही संभव
अरे
स्तोष चुनाश्चु नहीं याद है?
जी अष्टो शून्य लगेगा।
हाँ लगेगा वो।
जी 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 जी।
यह सकार तवर्ग है, यह शकार चवर्ग का है, तो सकार तवर्ग के स्थान पे शकार चवर्ग हो जाएगा, यानी इस तवर्ग वर्ण के स्थान पे चवर्ग का च
यहाँ हो जाएगा। यहाँ
जी।
छ ज झ य में से यहाँ आ जाएगा, ठीक है।
जी जी जी।
तो क्या बनेगा? ऐसा बन जाएगा। अगर तुक का आगम नहीं होगा तो सही चौथा उदाहरण ये दिया होगा प्रायः, शई शंभु, ऐसा दिया है ना।
हम्म।
जी।
हाँ।
ऐसा बनेगा। ये स्पष्ट है।
हम्म।
पर अगर तुक का आगम होगा तो क्या होगा? ये पहला उदाहरण बन गया। ठीक है? जब तुक का आगम नहीं होगा तो ऐसा बनेगा, क्योंकि तुक आगम वैकल्पिक है।
जी।
तो तुक आगम होने के बाद और सब सूत्र लगते हैं, और भी सूत्र जानना पड़ेगा। इसलिए तुक आगम किए बिना क्या बनता है यह जान गए। जान गए ना?
जी।
अब इसके बाद कुछ हम पहले जो नियम पढ़ चुके हैं, वो नियम यहाँ पर स्मरण करना पड़ेगा हमें। ठीक है? उन नियमों को। एक है, यहाँ ना है, ना कि तुरंत बाद तालव्य है तो शी तुक से तुक होना चाहिए ना। तुक आगम जोड़ दें, तुक हम जोड़ देते हैं इसके बाद स, न न के तुरंत बाद तुक जोड़ दिया और उसके बाद शंभु। होगा ना? यहाँ पे अब समझने वाली बात है, क्योंकि स्टेप सभी लिखना यहाँ संभव नहीं, समझिएगा। सन तुक शंभु, तुक में से बचेगा क्या?
तो
केवल त बचेगा। ठीक है, तो और सबको मिटा देते हैं हम, केवल क्या बचा? त। संत शंभु होगा ना? ये इतना स्पष्ट है ना?
जी।
अब यहां पर आप बताइए, ये सकार या तवर्ग है ना?
जी।
सकार या तवर्ग हो, उसके तुरंत बाद शकार या चवर्ग हो, तुरंत बाद या तुरंत पहले कहीं भी हो, योग होना चाहिए।
सा।
तस्तोश्चुनाश्चुह से इस श के योग होने के कारण इस तवर्ग के वर्ण के स्थान पे चवर्ग कर देता, दंत्य स के स्थान पे तालव्य श कर देता है, तवर्ग के स्थान पे चवर्ग कर देता है, होता है ना?
कर दिया।
जी।
जी।
तो यह तवर्ग का वर्ण है, इसके स्थान पे चवर्ग का वर्ण कर देगा। ठीक, चवर्ग कर दे यहाँ,
जी।
जी।
ता को हटा के हम क्या कर दिए?
चार।
च कर दिए। ठीक है, संच शंभु। ठीक है ना, समझ रहे हैं?
हम्म।
अब ये सकार या चवर्गीय हो गया, सकार या तवर्गीय हो गया, लगेगा ना?
फिर लगेगा।
जी आगे पीछे।
सकार या तवर्ग हो, उसके आगे या पीछे कहीं भी शकार या चवर्ग हो तो तवर्ग के स्थान पे चवर्ग हो जाता है, हो जाता है ना?
जी। जी।
ये तवर्ग है, इस तवर्ग के स्थान पे चवर्ग हो जाएगा ना?
जी।
हाँ।
चवर्ग होगा यानी क्या होगा?
या।
यहाँ होगा।
यह होगा ना? चलिए ना को हटा के ना के स्थान पे हम क्या लिख देते हैं? या, चवर्ग का अंतिम वर्ण। ठीक, इसको जोड़ दीजिए, क्या बन गया?
सही चम।
सैच शंभु, सैच शंभु।
ठीक है, ये बनाना दूसरा।
जी।
दोनों उदाहरणों में बनाने में क्या समस्या क्या है, देखिए देखिए समझिए ना क्या है, समझना क्या है कि सन शंभु है केवल, यहाँ जो तुक आगम होता है वो वैकल्पिक है। तो जब तुक आगम नहीं होगा तो स्तोष चुनाश्चुह वाला जो नियम है उस नियम के कारण तवर्ग का जो न है उसके स्थान पे चवर्ग का य हो जाएगा। ठीक, तो शनि शंभु बन जाएगा। पर यदि तुक आगम होगा तो क्या होगा, तुक आगम का त बचेगा, उसका श के साथ योग होने के कारण स्तोष चुनाश्चुह लग जाएगा और त जो बचा है तुक का उस त के स्थान पे च हो जाएगा। अब ये त जो च, त के स्थान पे जो च हुआ यह भी चवर्ग का है, इसके कारण न के स्थान पे भी य हो जाएगा, होगा तो सही शंभु ये दूसरा बनेगा। अब एक सूत्र शायद पढ़ चुके हैं आपसे, छोटी पढ़ा है, स के स्थान पे छ हो जाता है।
जी। छा।
कब
जब बाद
ऐसा होना चाहिए। सच छोटी सूत्र का मैं अर्थ लिख देता हूं, झय
अट ही होगा बाद में अट
प्लस स प्लस अट। ठीक, ये सच छोटी सूत्र का नियम का अर्थ है।
जी।
पहले कोई झय प्रत्याहार का वर्ण हो, उसके तुरंत बाद स हो और उसके स के तुरंत बाद क्या हो, अट हो, तो स के स्थान पे क्या हो जाता है, पर यह जो छ होता है अभी विकल्प से होता है।
छा। वृक्ष।
ठीक,
जी।
जी।
यह जो स होता है वो स के स्थान पे जो छ होता है वह छ भी विकल्प से होता है, होता है ना।
विकल्प। विकल्प।
ये स्पष्ट है, स्पष्ट है ना।
जी।
तो अभी जो नियम पढ़े हैं हम, ये समझ लीजिए, ये जो इस सूत्र के चार उदाहरण हैं, चारों उदाहरण आपके और सभी नियमों की परीक्षा ले रहे हैं कि आपके दिमाग में वो सब नियम उपस्थित हो रहे हैं कि नहीं। ठीक है ना।
जी।
तो यहाँ स्तोष चुनाश्चु आपको उपस्थित हुआ कि नहीं, ये आपकी परीक्षा है। अगर उपस्थित हो रहा है कि यहाँ ना तो तवर्ग है, उसके तुरंत साथ चवर्ग आ रहा है, तो अगर तवर्ग के साथ चवर्ग आता है तो तवर्ग भी चवर्ग बन जाता है। यह आप सोचना चाहिए, सोचेंगे ना। तो अब यहाँ आपको सचोटी सूत्र याद आना चाहिए अगर आपने पढ़ रखा है। क्यों? क्योंकि झय प्रत्याहार का वर्ण है च। झय में आप देखेंगे तो 20 वर्ण आते हैं। कितने?
बीस।
झय में कितने वर्ण आते हैं? 20। कहां से लेके?
झ भ घ।
पहला
झ भ घ ढ ध से शुरू करके कप्पा तक, है ना।
जी।
हर एक वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चारों वर्ण है। ठीक, तो ये च जो है ना, ये झय में आता है ना।
हम्म।
यहां इस सही शंभु में स, स को छ नहीं होगा।
नहीं
क्यों?
जी।
पंचम है।
क्योंकि स के तुरंत पहले झय नहीं है, है ना।
जी।
स के तुरंत पहले यदि झय हो
जी।
और स के तुरंत बाद में अट हो, यहाँ आ है, है ना?
चल रही है अभी।
जी।
स के तुरंत पहले झय हो
चल रही है पढ़।
तो झय हो, और झय के तुरंत बाद स हो, स के तुरंत बाद अट हो, तभी स छोटी लगता है। यहाँ स तो है, स के बाद अट भी है, लेकिन स के तुरंत पहले झय नहीं है, इसलिए स को छ नहीं होगा। पर यहाँ तो मिल जा रहा है ना झय, यहाँ च मिल रहा है।
हम्म, च मिल रहा
च यानी जब तुक आगम हो जाएगा तो तुक का जो ता के स्थान पे च हो गया है या ता ही रहता, वो झय के अंतर्गत आता है। और झय के अंतर्गत आने के कारण झय के बाद श है, श के बाद अट है। तो स के स्थान पे क्या हो जाता है? स के स्थान पे छ हो जाएगा ना, स के स्थान पे छ होगा, ये नियम स्पष्ट है ना।
हम्म, विकल्प से। जी।
इस नियम को मिटा दे तो तीसरा उदाहरण हम लिख पाएंगे यहाँ। तीसरा उदाहरण ऐसा होगा, ये स के स्थान पे विकल्प से क्या हो जाएगा?
छ।
सैच छम्भु। स के स्थान पे क्या हो गया? छ हो गया। कौन सा नियम लगा? सस छोटी, ये लगा ना, स्पष्ट है।
जी।
श के स्थान पे छ हो गया, क्यों? क्योंकि स कैसा है? स के तुरंत पहले झ है और तुरंत बाद में अट है, ठीक है, सस छोटी लगेगा।
अट है।
पर यह जो होता है यह विकल्प से होता है, सस छोटी विकल्प से होता है ना, तो जब सस छोटी नहीं होगा तो ऐसा ही रहेगा, यह स्पष्ट है ना।
जी।
जब सस छोटी नहीं लगेगा तो ऐसा ही रहेगा, और जब सस छोटी लगेगा तो
ऐसा हो जाएगा।
ऐसा हो जाएगा, होगा ना।
जी। जी।
अब यहां पर एक नियम आपने और पढ़ रखा है, वो नियम लगेगा, याद आया? झरो झरी सवर्णे। ये नियम क्या कहता है? झर, झर मतलब
झटपट
झर प्रत्याहार यानी तेईस वर्ण, झभय से शुरू करके शस्सर तक कुल तेईस वर्ण है, आप गिन लीजिएगा, हर एक वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और श स स, ठीक है ना।
के अनुसार चौथे
कुल वो तेईस वर्ण जो झर हैं, उस झर के तुरंत बाद फिर से झर आए, पहले झर हो उसके तुरंत बाद फिर से सवर्ण झर आए, सवर्ण झर यानी उसी वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण कोई आए तो पहले वाले झर का लोप हो जाता है।
सवर्ण लोप हो जाता है।
किसका?
पहले वाले
पहले वाले झर का विकल्प से लोप होता है। पहले वाले झर का कैसे लोप होता है?
विकल्प।
विकल्प से।
जी।
यहाँ आप देखिए इस स्थिति में ये तो झर नहीं है, नहीं है ना, यहाँ है ये झर में नहीं आता है,
पंचम।
च झर में आता है। आप देख लीजिए हर एक वर्ग का पहला दूसरा चट झभय सूत्र के बाद और शस्त्र सूत्र के पहले खफ छ ठ थ च ट त में च दिख जाएगा, है ना।
जी।
और च है झर, ये छ भी झर है, है ना।
जी।
झर के तुरंत बाद झर है, ये दो दो झर, ठीक है ना। ये जो च है यहाँ है वो तो झर नहीं है ना, इसलिए दो झर आ रहे हैं। और ये जो दूसरा वाला झर है वह सवर्ण झर है, सवर्ण है ना, च का तो सवर्ण होता है, अच्छा ये तो इतना ज्ञात है।
जी।
अगर झर के तुरंत बाद सवर्ण झर आता है तो पहले वाले झर का विकल्प से लोप हो जाता है, यानी लोप होना भी वैकल्पिक है। तो जब लोप नहीं होगा तो ऐसा ही बनेगा, और जब लोप हो जाएगा तो क्या बनेगा? सही शंभु, ऐसा ही बनेगा ना, च का लोप हो, झरो झरी सवर्ण।
जी।
ये चारों उदाहरण आप देख लीजिए, और चारों उदाहरणों को मैं एक बार फिर से रिपीट करूंगा संक्षेप में, जिससे आपको संदेह ना रहे। पता चला ना?
जी।
सबसे पहले है सन शंभु, शंभु होते हुए सन है ना, न है, श्री तुक कहेगा ना के तुरंत बाद श हो तो ना को तुक आगम होता है, ना को हम तुक आगम कर देंगे, सन तुक शंभु, तुक का त बचेगा। लेकिन यह जो तुक आगम होता है वो विकल्प से होता है। तो जब पहले समझ लीजिए तुक आगम नहीं होगा तो क्या होगा, तो ऐसा ही बन जाएगा सही शंभु, ठीक।
जी।
ना को स्तोष चुनाश्चु से ना के स्थान पे चवर्ग का अंतिम वर्ण यहाँ कर देंगे, सही शंभु बन जाएगा। पर यदि तुक आगम होगा तो जब अगर तुक आगम हो गया तो क्या हो जाएगा, यह जो शंभु का श है उसके कारण तुक के ता को स्तोष चुनाश्चु से च हो जाएगा, तो सन च शंभु, और उस च जो हुआ है उस च के कारण ना को या हो जाएगा, सही शंभु, ये दूसरा वाला बनेगा, ठीक। तुक आगम हुआ तो यह तुक का ये है ता, ता को च हो गया, और सन का जो ना है ना को स्तोष चुनाश्चु से यहाँ हो गया। ये तो लगेगा ना, जहां जहां जो नियम लग रहा है वो नियम तो लगा ही लेंगे। पर क्या होता है अब ऐसी स्थिति में विकल्प से छत्व भी होता है, विकल्प से छत्व भी होता है, क्योंकि जो च है वह झय है, और झय के बाद श आए और श के बाद अट आए तो जो श है झय और अट के बीच में आने वाले श को छ हो जाता है, हो जाता है ना। तो स के स्थान पे श हो गया तो सही शंभु भी बनेगा।
ठीक, पर यह जो छा है ये विकल्प से हो रहा है, तो जब छा नहीं होगा तो ऐसा ही रहेगा, पर जब छ हो जाएगा तो एक और नियम हमें जानना पड़ता है, वो नियम है झरोझरी सवर्ण। वो च का लोप कर देगा, क्योंकि च भी झर है, उसके तुरंत बाद जो छ है वह भी झर है, तो झर हो उसके तुरंत बाद सवर्ण झर हो तो पहले झर का लोप हो जाता है, संशंभु केवल बनेगा। चारों रूप स्पष्ट है ना?
जी।
ये कब बनेगा? जब तुक आगम नहीं होगा तब।
तो
और ये कब बनेगा? जब तुक आगम होकर डबल स्तोश्चुनाश्चो लगेगा।
हम्म।
पहले श के कारण ता तुक के ता को चा होगा, फिर तुक के च के स्थान च के कारण ना को या होगा, दो दो बार स्तोश्चुनाश्चो लगेगा।
तो फिर न को
और फिर ये च होने के कारण ही विकल्प से छत होगा, जब छत नहीं होगा तो ऐसा, छत होगा तो ऐसा छ हो जाएगा। और जब छ के कारण ही झरोझरी सवर्णे से लोप हो जाएगा तो ऐसा।
लोप।
चारों रूप स्पष्ट है ना? तो सुई तुक के वृत्ति को एक बार फिर से पढ़ लेंगे शब्द सह। क्या लिखा है?
पदान्तस्य नस्य
पदांत
पदान्तस्य नस्य शीपरे तुग्वा।
से परे तुक्वा।
पदांतस्य नस्य शी परे तो गुआ।
जी।
पदांत ना हो, पद का अंतिम वर्ण ना हो, उसके तुरंत पर में क्या हो? श, शी परे तुक होता है विकल्प से। चारों उदाहरण यही दिए हैं, चारों उदाहरण देख लें, ठीक है। तो ये स्पष्ट है। जो तीन नियम हमने आज पढ़े, एक नियम पढ़ा हमने डह सी धुट, ड के बाद में स हो तो धुट होता है, धुट का ता हो जाता है, पर यह विकल्प से। तो षड संतः षट संतः, वहां आप खरीचा डबल लगाना पड़ेगा एक बार, एक बार खरीचा एक ही बार लगाना पड़ेगा, ठीक है। और नश्च, न के बाद अगर स हो तो न को भी धुट आगम होता है, न फिर वहां आपको एक बार खरीचा लगाना है, ठीक है।
ठीक।
तो फिर इसके बाद सीतुक देखा हमने, उसके चार उदाहरण बनते हैं। चारों उदाहरण, इन सभी उदाहरणों में आप सबको स्पष्टता है।
यस।
तो आज व्याख्यान यही समाप्त करें कि इसके बाद एक सूत्र है वो थोड़ा विस्तृत है, तो उसको कल देखेंगे।
बस करो। सर अट अट में माँ जो आता है कौन सा वाला?
अट देखिए, श के तुरंत बाद वाला आ है वो अट है,
अ नहीं है अ।
म है तो अट नहीं है।
स में अ है ना।
स्व में अ नहीं है।
अ से शुरू हो रहा है।
स में आ है ना।
वही।
पहले देखिए ये है झय, स है आ, श है, और उसके तुरंत बाद आ है, आ अट है।
अच्छा हाँ हाँ। हाँ हाँ सही है सर।